सब्सक्राइब कीजिए हमारी चैनल सुनिपट 24 को सबसे पहले लेतस्ट ख़बरे देखने के लिए बेल आइकन को दबाईए हरियाना राज्ये चुनाओ आयूग ने नगर निकाय के चुनाओ की घूशना कर दी है जिसके बाद हरियाना की राजनितिक दलों में हल चल देखने को मिल रही है और इसी कड़ी में हरियाना की कैबिनेट मंतरी सोनी पत कुंडली नगर पालिका के दोरे पर पहुंची और मीडिया से बातचीत करते हुए उन्होंने कहा कि भारतिय जनतापाड़ी सभी चुनाओ के लिए तयार है और जन्नाई जनतापाड़ी के साथ चुनाओ लड़ने का फैसला संगठन का होगा हम पहले भी नगर निकम के चुनाओ साथ लड़ चुके हैं और हम चुनाओं में प्रचंट बहुमत से जीत हासिल करेंगे वहीं जिस तरीके से रोतक से बीजेपी सांसद आरविंद शर्मा ने मुख्य मंत्री महनोलाल खटर और परविधायक मंत्री मनिश क्रोवर पर अपने तेवर तल्स किये तो मीडिया के सवालों पर कमलेश ठाड़ा अपना पला जारते हुई नजर आई उन्होंने कहा कि आरविंद शर्मा उनके सम्मानित लेता है और उनके इस ब्यान की उन्हें कोई जानकारी नहीं है उन्होंने विपक्ष पर निशाना साथते हुए कहा कि कॉंग्रेश को चिंतन शिवर की आवश्यक्ता नहीं है उन्हीं तो चिंता की आवश्यक्ता है किसी भी पार्टी में एक परदेश अध्यक्ष होता है जबकि कॉंग्रेस में कोई पर्देश अदक्षा है ही नहीं जो की चिंता का विश्य है आम आदमी पार्टी पर निशाना सात्ते हुए उन्होंने कहा कि आम आदमी पार्टी का कोई भी कोनबा हरियाना में नहीं बढ़ रहा पंजाब में आम आदमी पार्टी द्वारा जो गोशना की गई थी वो भी पूरी नहीं हो रही मंत्री कमलेश धांडा के साथ कुंडली नगर पालिका के दौरे पर निकले राई विधायक मोहलाल पडोली ने आरविंद शर्मा के तल्ख तेवरों पर बोलते हुए कहा कि सभी राजनेताओं का राजनीती करने का अलग-अलग सभाव होता है और ये उनका सभाव है वही उन्होंने अरविंद शर्मा बोलते हुए का ही, अभी आरविंद शर्मा भारत्यजनता पार्डी में गई है और उन्हे भारत्य जनता पार्डी की कारिशेली को समझने में समय लगेगा सोनी प्ट 24 के लिए रमिश्क मार की रिपोर्ट अबतक लोगसभा के हमारे माननिय सांसद है अरविन सर्मा जी और उन्होंने जो तलख तेवर की बात आपने की है मैं कहता हूँ यह उनका सुभाव है राजनिती करने का अलग अलग सुभाव होता है और भारती जनता पार्टी में वो नए हैं और जिस प्रकार से भारती जनत करते हैं, हम साशन करने की बात कम करते हैं, साशन के साथ था हम करने का साथ साथ करने का का है, इस इस परजम में काहा है वो जमीन गोरशंस्ता की है उसको दी जाएगी एक उसकी परक्रिया है। को समय पर फोलो आप नहीं कर पाए और बहुत जल्दी वह जमीन गोड़ संस्ता को दी जाए अब कहीं न कहीं अर्विंद शर्मा नीजे कहा कि मुख्यमंतरी अपने दिमाग से काम नहीं करते हैं बहुत नजदी की आदमी के बारे में भी गल्त फैमिया हो जाती हैं घर में भ बावनाएं थी वह वावनाएं उनकी पूरी निवी इसलिए उन्होंने थोड़ा सा अपना वक्त वे इस परकार का दिया है क्या बीजेपी में किस तरह कारिया करते हैं नहीं कई कई दफ़े ऐसा वहां वातावन था समाज के लोग इखटा हुए थे उनकी सब की बावनाए का आदर करने के लिए उन्होंने इस परकार के सब्दों का परियोगी है लेकिन विपक्ष लगातार अरविन शर्मा के इस ब्यान को तूल देता हुआ नजर आ रहा है विदायक जी विपक्ष कह रहा कि यह बीजेपी पार्टी है वो अपने संस्टों को ही समझावा रही है बीजेपी पार्टी एक बहुत ही सुझ भूज से बहुत ही संग्ठित तरीके से देश के बारे में सोचती है प्रदेश के बारे में सोचती है समाज के बारे में सोचती है सभी का सम्मान करते हुए बारती जनता पार्टी काम करती है और सभी का सम्मान होगा हमारे सांसत जी कभी होगा और समाज के लोगों कभी अभी निकाय चुनाव और नगर पालिका के चुनावे वो आ रहे हैं क्या आप जन्ना एक जन्दा पार्टे के साथ गटबंदन वे चुनाव लड़े जाएंगे क्या जाएंगे अभी जब हमारा विदान सभा का चुनाव हुआ तो दोनो इसे को लेकर दोनों पार्टियों के भी कोई बैठक नहीं पार्टी अभी आपने देखा होगा के पांच परांतों के चुनाव हुए तब काफी राजनितिक पार्टियों ने अपने गटबंदन किये इस परकार का वातावन देश में बनाने का प्रयास किया और चार परांत के साथ हम जीत कर आए हैं और आज देश की जंता ने मान लिया कि 2024 में भी प्रदानमंतरी इंडरेंदर मोधिजी का कोई विकल्प विपक्स के पास नहीं है वो फिर 2024 में तीसरी बार इस देश के प्रदानमंतरी बनेंगे हर्याना प्रदेश में मुख्यमंतरी मोनौलाल जी के नेतरतों में फिर तीसरी बार भारतिय जनता पार्टी की सरकार बनेगी यह आम आदमी पार्टी तो मैं कहूंगा इसमें जैसे एक खर्पतवार होती है और वह उगती है और लेकिन थोड़े से चिड़काओं में वह नश्ट भी हो जाती है तो जनता उसका समाधान अपने आप करेंगी और अब्एस वरवरी को खुद केजरिवाल आ रहे हैं हर्याना की चंता बड़ी राजनितिक सुझबूद से बड़ी जागरुक है है और दिल्ली का सासन केजरिवाल का देख चुके हैं उनकी जूटों को पैचान चुके हैं और जिस परकार से पंजाब में उनके मुख्यम प्रवाइन के अंदर अंदर यह चुनाव होने और इन चुनाव में बारती जनता पार्टी के विचार की छोटी सरकार हमारी बनेगी तो अपने आप इसका संदेश चला जाएगा देखिए नकरपालिका और नकै के चुनाए हों उसको ले कर आज मैं पुंडली के का कमे पर्ची के ले करता हूं विचे ऌपहरतीय जननत्य परतिय तरीक जोने 500 डाइव जनव data icon जणी Questo नहरी तरीके से त्यारी है उब हम सब्सक्राइब क्यूश। ज़ोन घृँए जब हुए देखी से चैने तो बहुत बड़ी आ दर्ची can informate तो किस तरह देखती हो लगातार कॉंग्रेस भी कह रही है कि अपकी बार भाते दिंदा पार्टी है वो सता से बाहर होगी और निकाय चुनाव या नगरफाली का जो चुनाव है हम उसमें प्रचन बहुंगों से जीत हासिर करेंगे क्या बात तो इनका कोई एक जो पर्देश देख्स होता है कई पर देख्स जो बने है यह कि जिंदा का इवी से है और यह हमारी भारतिया जनता पार्टी का संगठन मजबूत है एक परिवार है और बड़ी मजबूति के साथ हम यह चुनाव लटने का काम करें और जीतने का का मैं कल रोतक में ब्रामन समाजय परशुराम जैनती है वो मनारा रहा है वहां पर अरविन शर्मा के तलग तेवर हैं वो मुख्यमंत्री और मुनिश क्लोवर के खिलाब देखने को मिले उसको लिकर आपकी परतिक लिए गया देखिए अरविन जी मारे मानिय है और अक्स मान माल छेक गोती विकास्तव से आमांदार मुक्हमंत्री हैं और एक बड़ी सूज बूज के साथ काम कर रहे हैं और हमारे जो पर्देश सरकार भडी आत्रिके से चलायों है और वार मुझ ब्र मुक्यमंत्री इसन्सुर्ष तक से अंगर सब्सक्राइब करते हैं और उन्हीं ने देखना उसमें मैं कुछ नहीं कैसे आम आदमी पार्टी में लगातार अपना कुंदबह है वह रियाना में बढ़ा रही है उसको लेकर आपकी क्या प्रक्रिया आम आदमी पार्टी एक टकोसला है कोई पुंबानी बढ़ रहे हैं का जो नोने पंजाब में बोशना की थी पहले बद तो वह बोशना ही नहीं पूरी कर सकते हैं और आज अगर मजबूत है तो सारा देश उर्परदेश में भरती जंता पार्टी एक ऐसी पार्टी है जो मजबूती के साथ काम करें हमारे सभी कारिये करता प्रिवार समज़कर सुखाम करें